और दोस्तों अभी अभी भारती स्टेट बेंक के आने के सभी अग्रहाकूं के लिए दो बड़ी खबरे नए नियम न्यूरूर्स और रेगुलेशन अपडेट निकल कर आ रहे हैं प्राइम मिनिस्टर ओप इंडिया ने ने दो मोधि गवर्मेंट के अंदर सभी स्टेट बेंक खातादार के लिए अधीश उसना जारी कर दी गई हैं ऐसे मैं दोस्तों अगर आपका भी भारती स्टेट बेंक याने की स्टेट बेंक ओफ इंडिया में खाता है तो इस खबर और दोनों ही नए नियमू को पूरी तरह से जान लेना पहले खबर यहां आप देख सकते हैं दोस्तों SBI कातादार कों के लिए बड़ी खुस कबरी हैं बेंक ने किया यह बड़ा बदलाओ दी यह विसेश सुईता 13 अगस 2018 का लेटेस्ट अपडेट आ रहा हैं वहीं दूसरी खबर निकल कर आ रही हो सकता है इसको आपने पहले क ही देख लिया हो कि इस तारिक से बंद हो जाएगा SBI का यह ATM कार्ड नहीं कर पाएंगे कोई भी काम तो दोनों को मैं आपको फटाबर से बताने हो ला हूँ इस वीडियो को एकदम पूरा लास तक जरूर देखिएगा बात करें दूस्तों SBI के कौन से ATM कार्ड बंद होने पहली खबर तो यह रही दोस्तों और दूसरी खबर खुषकबरी निकल करा रही सभी भारती एक स्टेट में खातादार कों के लिए तो अगर आप भी फाइदा लेना चाहते हैं तो इस खुषकबरी को भी जरूर जान लीजे लेकिन दोस्तों वीडियो की तरफ आगए बे भी बेंकों का बेंक किस बेंक को कहा जाता है वीडियो देखने वाले जिन लोगों में से जो इसका साही जो आप दे पाएंगे और रेनमली सेलेक्ट किया जाएंगे डियाला सुनीश टीम के तरफ से और आप जी सकते हैं मोबाइल कंपिडर एंट टूल्स गैजिट और कु कि मुझीदा समय में 50,000 रुपे एक दिन में केस जमा करने पर खातातार को अपने पेन की कोपी बेंक में जमा करानी होती थी और पेन कार्ड नोहने फर फोर्म 6 से बर कर जमा करवाना होता था इसके बाद ही केस जमा किया जाता था लेकिन यहाँ पर SBI ने इस नियम में पार्टी केस जमा करा था उसका भी पेन नहीं देना होगा सिर्फ उसके खाता संक्या को अधार मान कर केस जमा कर लिया जाएगा ऐसे मैं आपको काफी दिक्कत्तों का सामना कम करना पड़ेगा उमेद है SBI News Studio के रूप में इंडिया News Studio का latest update आपको मिल गया होगा वीडियो क आपको लाइक कर दिये सेर कर दिये और डियलस माइन के उच कुछिंस का जवाब देते हैं शनल को सब्सक्राइब कर दियेगा थेंक्यू